लुध्याना के चंडीगर रोड स्थेत जमालपूर अर्बन स्टेट के राजीव गांधी कॉलनी में एक दिल दहला देने वाला मामला सामनी आया है जिसमें एक तरफा प्यार के चलते एक सिर्फ फिरे आशिक ने प्रेमिका के दो नाबालिग बच्चों की जान ले ली जिसक के साथ के क्वार्टर में रहने वाला नौजवान उसे रोजाना तंग परिशान करता था और शादी के लिए मजबूर करता था उसने कई बार विरोध किया और मकान माली को भी इस बारे में बताया लेकिन उसने उसके दोनों बच्चों को कमरे में बंद कर मौत के हवाले कर और अज्ठी का ईभर मेरे पीछेबरा तो मैं उसको नहीं बोल न थी युदर मेरे बच्चें से बोलते ते में मैं तेरा पदे exactly now jumping my industry मैं नहीं खेलने देती थी तो उमेरे साल बर से मेरे पीछेबरा तो पुरा पोरा बेडा भर आठी दोब काल जया आप जहां ऊसके तो लगा रहे हैं ओछ अब बार घर फ्रवान कई वुड़े वे लिए घए दोनु बच्चे कौ वार खेल देते से पकड़ के अंदर कर लिया कुंडी लगा के ताला बले मेरे बच्चे दोनों उसी में चिला रहे हैं तो मैं वहां से दोरी आई मैं पूची क्या हुआ तो बोला कि ममी सलेंदर रूम में घुसर आया है तो मैं बोली दर्वादा को सारे आदमी जूट गए मेरा कर दर्वादा खोला और मेरे बच्चे को चाकुल लेकर गटाई दोनों की गर्दन काट दिये अपना भी उपर पंगा में लटक गया जी राजीन गांदी कॉली स्टेशन पोकल पॉंट इंसीजेंट है का शलेंदर नाम दे व्यक्ति ने दो बच्चें दा मुदर करके फुद सूसाइट क मैं वैपन की यूज की था जियो ने शाप एंड वैपन की सामने आई दिजी प्रेलम्न ने इंवेस्टिकेशन दरा नहीं सामने आए कि बच्चे दी मदर नो स्टॉप करता सी तकल इन ने जो इना दा भेड़े दा मालक सी होदे ना इंटरनल ही कोई दालबाद किती सी अरे करेड़ लिए